दोस्तों नमस्कार। shilpa के पति और business man Raj Kundra का नाम जब से अश्लील और घिनौनी करतूतों में निकलकर सामने आया है, तब से दोस्तों लगातार एक के बाद एक हो रहे खुलासों ने लोगों को सन्न करके रख दिया है। लोग हैरत में हैं कि जिन bollywood वालों को हमने अपने सर पर बिठा रखा था, असल में ये लोग कितने गिरे हुए हैं। राजकुंद्रा मामले में दोस्तों एक खबर के जरिए बहुत ही बड़ा खुलासा किया गया है। इस खुलासे के बाद bollywood में हड़कंप मच चुका है। दरअसल फिल्मी बीट पर छपी एक खबर में खुलासा किया गया है कि राज कुंद्रा अश्लील फिल्में बनाकर एक दिन में कितने लाख रुपए कमाते थे और पुलिस ने कितने करोड़ रुपए अभी तक बरामद किए हैं। फिल्मी बीट पर छपी खबर के मुताबिक राज कुंद्रा ने जब यह अश्लील रैकेट स्टार्ट किया था तो उस दौरान उनकी एक दिन की कमाई दो से तीन लाख रुपए थी, लेकिन लॉकडाउन के दौरान जैसे जैसे ये धंधा बढ़ता गया फिर अचानक से इसमें कुंद्रा मोटी कमाई करने लगे थे। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक ये लोग एक दिन में छह से आठ लाख रुपए कमा रहे थे। इतना ही नहीं दोस्तों, जब पुलिस ने दबिश दी तो इस दौरान तकरीबन साढ़े सात करोड़ रुपए भी जब्त किए गए हैं। दोस्तों कोरोना महामारी के दौरान जहां एक तरफ महाराष्ट्र में लोग दो वक्त की रोटी नहीं जुटा पा रहे थे, तो दूसरी तरफ इस रैकेट के जरिए कुंद्रा जैसे लोग करोड़ों रुपए छापने में लगे हुए थे, वो भी एक घटिया रैकेट चलाकर। Shilpa शेट्टी के पति राज कुंद्रा को मुंबई पुलिस ने पोर्नोग्राफिक सामग्री बनाने और ऐप पर बेचने के आरोप में गिरफ्तार किया है। वो शुक्रवार तक पुलिस की हिरासत में ही रहेंगे। उनसे लगातार पूछताछ की जा रही है। शुक्रवार तक उनकी जो है जुडिशियल कस्टडी एक्सटेंड की गई थी। इस बीच दोस्तों मुंबई क्राइम ब्रांच ने मीडिया को दिए बयान में कई अहम खुलासे कर दिए हैं। पुलिस ने बताया है कि राज कुंद्रा ने डेढ़ साल पहले इस बिजनेस की शुरुआत की थी। अडल्ट फिल्मों के बिजनेस ने उन्हें एक दिन में छह से आठ लाख रुपए की कमाई होती थी। मुंबई पुलिस क्राइम ब्रांच ने बताया कि लॉकडाउन के दौरान एडल्ट फिल्मों का धंधा और भी बढ़ गया था। शुरुआत में एक दिन की कमाई दो से तीन लाख रुपए थी, लेकिन बाद में यह बढ़कर छह से आठ लाख रुपए हो चुकी थी। पैसों के ट्रांसफर के डॉक्यूमेंट हजारों में चलते थे। दोस्तों हैरत की बात यह है कि क्राइम ब्रांच की ओर से बड़े-बड़े सबूत पेश किए जाने के बाद भी राज कुंद्रा एक ही बात पर अड़े हुए हैं कि उन्होंने तो कुछ किया ही नहीं है, उन्हें तो फंसाया जा रहा है। वैसे दोस्तों ये फैशन बनता जा रहा है कि हर अपराधी यही कहता हुआ दिखाई देता है कि उसने तो कुछ किया ही नहीं, उसे तो फंसाया जा रहा है। अश्लील कंटेंट से हो रही करोड़ों की कमाई को पुलिस ने सीज कर दिया है। इस पर आगे की कार्रवाई का रोड मैप तैयार किया जा रहा है और कैसे राज कुंद्रा के साथ साथ में जो उनकी टीम थी, जो अभी तमाम लोग दोस्तों फरार चल रहे हैं, उनके ऊपर कैसे दबिश दी जाए, उन्हें कैसे गिरफ्तार किया जाए, इस पर जो है क्राइम ब्रांच स्ट्रेटजी बनाने में जुटी हुई है। बहरहाल इस पूरे के पूरे प्रकरण को लेकर जो उनकी कमाई छह से आठ लाख रुपए एक दिन में हो रही थी, इस पर आपकी क्या राय है? जो भी राय है मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर लिख बताएं। इस वीडियो में इतना ही, जल्द मिलूंगा किसी दूसरे वीडियो के साथ में, दूसरे अपडेट के साथ में। तब तक के लिए धन्यवाद। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं और अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और साइड में बेल आइकन को भी प्रेस करें, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो लेकर आऊं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले।